आज के जमाने में बिजली जो है वो गाउं एवंसहर बालों के लिए बहुत जरूरी है। बिजली की उपलवता से ही गाउं एवंसहर का विकास ना पाजा सकता है। इसी को ध्यान में रखते हुए छे महीने पहले एक विडियो बनाया था जो काकन गाउं में बिजली की समस्या था। बिजली के खंबे हैं उस पे तार लगा हुआ है लेकिन बीच बर्स पहले ट्रसफरमा जल गया था। और आज तक उहां ट्रसफरमा दूसरा नहीं लगाया जया है। हमारे यहां पहरे वीज़ी सुविदा थी लेकिन ट्रास्फर्मर जल जाने के कारण से अभी तक नहीं आया है। बहुत परिशान ही होता है। अंधेरा में चलने पड़ते हैं। अधेरा से लोग बच्चा बच्चा कार लेता हैं। कितने लोग हैं जो इस समस्य से परिशान हैं। वीडियो बनाते समय मैं ने यह ठाना था कि काकन गाउं में बिजली लाकर करके हि रहूंगा। इसके लिए मैंने उहां के गाउबालों को इकठा किया और उनको साथ लेकर बीजली भ्या गया बीजली भ्या के पदादिकारी के सामने उन लोगों ने अपना समस्या को रखा और उसके बाद उनकी समस्या का समाधान करने के लिए बीजली भ्या के करमचारी ने वहां पर आय आए थे अब बदलाव कैसे आया हमारे गाउं में एक असोग जो की वीडियो विलेंटेर की काम करते हैं अभी उन्होंने आया और इस समस्या का समधान करने के लिए उन्होंने वीडियो रिगोडिंग करके समझ समस्याओं के वीवक्स विद्यों से लिये और इसका अपने यहां पर क्या सुविधा मिला आपको हमें वीडियो बनाने के बाद हमें बेली का ट्रास फर्माया और हमारे गाउं में सभी साथी लोग हमारे गाउं के चालिस हरक लोग वेक्ति कंजिमर बने और अब बनने के लगभग कितने दिनों के बाद आपके पास बिजली काकन गाउं के लोगों ने एक जूठ हुए और काकन गाउं में बिजली लाकर के दिखाए अभी वहां के किसान बिजली से सिजाई भी करते हैं वहां के बच्चे रात के अंधिरे में बिजली के सामने अची पढ़ाई भी करते हैं और काकन गाउं भी आप विकास के राष्टे पाचलने के लिए तैयार हैं मैं अश्वक पासवाद जिला जमूई से इंडियान हट के लिए